दोस्तों, कैसे आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ कि बढ़िया होंगे। तो सबसे पहले तो कॉन्ग्रेचुलेशन उन सब बच्चों को जिनका राउंड टू में जो है वो सिलेक्शन हो चुका है और जिनको कॉलेज जो है वो अलॉट हो चुका है। अब नेक्स्ट जो प्रोसेस है वो बच्चों का ये है कि कॉलेज को ज्वाइन करना है। तो कॉलेज ज्वाइनिंग डेट जो है वो ए ने लास्ट डेट दी है फिफ्टीन फिफ्टीन तक आपको कॉलेज ज्वाइन करना है। तो क्या उसके बाद आपका जो सीट है वो रिजेक्ट हो जाएगा? तो मैं आपको पहले ही बता दूँ कि फिफ्टीन जो है वो उस लास्ट डेट है ज्वाइनिंग की। तो उससे पहले आई ने खुद ही डिले किया है प्रोसेस में। तो इस वजह से जो डेट है वो आपकी एक्सटेंड होने के फुल चांसेस हैं, क्योंकि फिफ्टीन को वैसे भी संडे है और फिर सिक्सटीन को जो है वो मंडे है, पर उस दिन भी जो है वो ईद है तो इस वजह से उस दिन भी छुट्टी होगी। तो फिफ्टीन और सिक्सटीन का तो आपके कॉलेज वाले एडमिशन करेंगे नहीं, इसलिए फॉर श्योर है कि ए आपकी डेट एक्सटेंड कर देगा। बस आप क्या कीजिए, अपनी तरफ़ से डॉक्यूमेंट जो है आपके जितने भी इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हैं उन सबको अपलोड करके रख दीजिए साइट पर। जो भी कॉलेज वहाँ पर आ रहे हैं आपकी साइट पर, जो भी documents, provisional certificate, character, class twelfth passing certificate, tenth passing certificate, वो सब सब के सब डॉक्यूमेंट्स आपको अपनी साइट पर अपलोड करके रख देने हैं। फिर कॉलेज वालों को आप एक बार मेंटर से बात कर लीजिए, उनसे पूछ लीजिए, अगर वो आपका ऑनलाइन ज्वाइनिंग करवा देते हैं तो आप ऑनलाइन कर लीजिए, वरना अगर आपकी कॉलेज में जो है वो ऑफलाइन बुला रहे हैं तो आप ऑफलाइन वहाँ पर विजिट कर लीजिए और उसके बाद अपनी ज्वाइनिंग रिपोर्ट जो है वो फिफ्टीन तक, एज पर now AICTE ने फिफ्टीन तक बोला है, तो आप कोशिश कीजिए, अगर नहीं भी होता तो फिर आपका टाइम जो है वो एआईसीटी की तरफ से मिल जाएगा, ठीक है। उसके अलावा जो बच्चों के doubt आ रहे थे राउंड थ्री को लेकर, तो मैं पहले बता दूं राउंड थ्री जैसी कोई चीज़ अभी नहीं होती है, इस वजह से आ, मुझे नहीं लग रहा है कि इस बार भी राउंड थ्री जो है वो होगा, ठीक है। उसके अलावा DU वाले जो बच्चे हैं जिनका दिल्ली यूनिवर्सिटी में हुआ और उनका सीट जो है एलोकेट हो चुकी है पर ऑन होल्ड है, तो DU वालों का वहीं जो राउंड वन में प्रोसेस हुआ था कि पाँच छः दिन लगाए थे DU ने अपना क्लियरेंस करने में, तो पहले आपकी एलिजिबिलिटी चेक की जाएगी, अगर आप वहां पर एलिजिबल हुए, ठीक है, तो then आपको जो है वो कॉलेज अलॉट हो जाएगा। उसके लिए आप वेट कर लीजिए चार पाँच दिन, और उन बच्चों को जो है वो एक्स्ट्रा डेट मिल जाती है, उनके लिए ये कैलेंडर ऑफ इवेंट जो है ये वाला नहीं है, उनको एक्स्ट्रा टाइम मिल जाएगा। Okay, thank you.